रहे हैं और ये बता रहे हैं मनीष सिंघवी की गांव का मौसम गुलाबी है, दावा किताबी है, पता नहीं कैसे कैसे ये लोग शेर पढ़ते रहते हैं। यहाँ प्रतिदिन पचास लाख रोजगार मिल रहा था और जब मिल रहा था नहीं आए तो नहीं मिला भाई, आते तो मिलता।
देखिए, वो रोजगार तो फड़ुआ चलाने का था मनरेगा में, तो अगर उसको रोजगार मान रही है सरकार तो भाई लाखों लाख रोजगार मुबारक हो रोज। लेकिन एक बात तो सत्य है कि सरकार कहती भाई नौकरियां बहुत है, काबिल लोग नहीं हैं, ये बात कही गई है।
हम्म।
अब का युवाओं में काबिलियत नहीं है, ये सरकार युवाओं की आलोचना करती है या उनमें काबिलियत या उनकी प्रतिभा बढ़ाने के लिए कहती है, ये जाने।
अच्छा, सोशल मीडिया पे ये युवा ट्रोल बन जाए तो वो काबिल हो जाता है, गाली बके।
आज बड़े शर्म की बात है कि इतना बड़ा सोशल मीडिया सरकार के पास बैठा है और सोशल मीडिया पर ये ट्रेंड हो रहा है कि योगी हटाओ UP बचाओ। आज सोशल मीडिया पर जो लोक भवन में, जो Uttar Pradesh में BJP के कार्यालय में लोग बैठे हैं वो देख लें, वो पूरी दुनिया देख रही है।
हम्म।
इस तरह से किसी, बिल्कुल किसी सरकार के लिए इस तरह से ट्रोल होना, इस तरह से ट्रेंडिंग होना, ये कोई मामूली बात नहीं है।
अच्छा, ऐसे चल रहा है। हम्म।
अच्छा, आज कहे कि
ये अनार्किस्ट लोग हैं, ये सब कर रहे हैं।
ब्रजेश जी, आज कहे कि बत्तियां बुझा दो, बत्तियां बुझाने से मुझे नींद नहीं आएगी। तो बत, बत्ती अगर आज बुझी नौ बजे तो नींद तो वाकई बहुत लोगों को नहीं आएगी, क्योंकि जो पांच सितंबर को पांच बजे ताली थाली बजी थी, उसने इलाहाबाद के एसएसपी के कुर्सी के चारों पावा तोड़ डाला, वो धड़ाम होके गिर गए।
हम्म। हम्म। <laughs>
इतना ताली थाली बज गई कि अभिषेक दीक्षित निलंबित हो गए, क्योंकि इलाहाबाद में लड़के बहुत हैं।
मारा गया गरीब। ये सूर्य प्रताप सिंह जो ने कर रहे हैं।
और आज, आज रात में लाइट बत्तियां बुझने वाली हैं, तो आज फिर देखिए टार्च जलेगा।
हम्म। नहीं, मैं तो ग्रिड को लेके संकट में हूं, कोई ग्रिड में कोई प्रॉब्लम ना आ जाए।
इस देश में पांच करोड़ नौकरियां अब तक कोरोना में गई हैं। इनके लिए सरकार कहती है कि मनरेगा करो। भाई, जो लड़का मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहा है वो मनरेगा में फड़ुआ चलाए और ये झुआ ढोए, मट्टी ढोएगा वो। अगर सरकार यही कराना चाहती है। ब्रजेश जी, एक साहित्यकार ने लिखा है,
तो मनरेगा में क्या इसरो का काम कराएं, वैज्ञानिक बना दें?
नहीं तो क्या महिला उठवाएंगे उनसे? अब अब यही बचा है इस देश में।
अरे मुझसे क्यों लड़ रहे हो, मैं तो सवाल पूछ रहा हूँ, हर, हर आदमी मेरे से ही ऐंठ रहा है, मैंने क्या किया भाई?
पढ़ लिख कर, पढ़ लिख कर जो है नहीं भाई देखिए, हम तो ये जानते हैं, एक दिन मैंने आपसे कहा भी था कि पुरी साहब की पार्टी जो है वो ये सोच रखती है कि जनता को इतना कुचल दो कि बस वो जिंदा रहने को ही अपना विकास समझे, बाकी वो कुछ मांगे ना।
हम्म।
तो पुरी साहब का तो देखिए फंडा क्लियर है।
हम्म।
और मैंने ये भी कहा था एक दिन कि अगर आप किसी बच्चे से कहोगे कि ले पचास रुपया जाओ मेरे लिए जहर ले आओ खा ले तो ये रास्ता में होकर रोकिए और कहिए कि हमारे तीस रुपया का रजनीगंधा ले आओ, बीस रुपया का ले जाओ जहर। ये अपना उसमें जुगाड़ कर लेंगे। तो ये सब BJP के लोग हर तरह से ये सामा, मौत के सामान में भी जो है अपना व्यवस्था देख लेते हैं। इसमें कोई नहीं बा, बड़ी बात नहीं है। इस देश के लोगों को कहा गया था उत्तर
कर क्या आप मानते हो कि वाकई में युवा नाराज़ है नौकरी वगैरह के लेके, या फिर ये सब केवल विपक्ष का किया धरा है, सब अनार्किस्ट लोगों का किया धरा है? रिटायर हो गए नौकरी से सूर्य प्रताप सिंह, इनको कोई काम धंधा है नहीं तो अब लड़कों को भड़काते घूम रहे हैं।
देखिए देखिए हम माने न माने देखिए हम माने न माने लेकिन पूरा देश कह रहा है कि अर्थव्यवस्था गिर गई। लेकिन भक्त कह रहे हैं लोग कह रहे हैं रुपया गिर गया लेकिन भक्त कह रहे हैं कि जब तक टन से आवाज़ नहीं आएगी तब तक हम नहीं मानेंगे कि रुपया गिरा। तो ये हम आप चिल्ला रहे हैं, बेरोजगार चिल्ला रहे हैं, डिसलाइक का बटन दबा रहे हैं, सोशल मीडिया पर ट्रेंड हो रहा है, पूरा समाज देख रहा है। उसके बावजूद चूँकि सत्ता में आप पाँच साल के लिए बैठे हैं, आप ना मानिए। आपने तेरह लाख नौकरी प्रतिवर्ष Uttar Pradesh में मैनिफेस्टो में वादा किया था, अब आप ना मानिए, ये आपकी इच्छा है। लेकिन जो लोग भ्रष्टाचार, गरीबी और बेरोजगारी पर विपक्ष में रहकर बड़े बड़े भाषण देते थे, आज वो सत्ता में आकर इन बातों को क्यों भूल गए हैं? वो इस देश की जनता के साथ नाइंसाफी नहीं कर रहे इस प्रदेश के लोगों के साथ। कहते हैं कि गुनाहगार वो नहीं है जो कत्ल कर रहा है, मुजरिम भी वह नहीं है जो कत्ल करवा रहा है, कातिल तो वह है जो मंच पर खड़ा होकर केवल बड़े बड़े और लच्छेदार भाषण दे रहा है, वो है असली कातिल।
हम्म।
उसने हमारे समाज के युवाओं को बांटा है। आज महोबा में एक व्यापारी ने एसपी को घूस नहीं दिया तो गोली मरवा दी। आप देख रहे हैं मणिलाल पाटीदार, ये उत्तर प्रदेश में,
हाँ, ये तो मतलब हैरानी की बात है। और वो अभी नया लड़का है, नया आईपीएस है 2014 बैच का।
ये Uttar Pradesh में
मतलब अगर वो नौकरी में नहीं होता तो निश्चित वो घोड़े पे बैठा हुआ डाकू होता,
वर्दी पहनकर इस तरह से जनता को लूटने का काम कौन उम्मीद कर सकता है?
डकैत, डकैत
लेकिन इस मामले में ब्रजेश जी, मुख्यमंत्री योगी का आभारी भी होना पड़ेगा कि उन्होंने कार्रवाई की, आज उसको निलंबित किया।
जेल में होना चाहिए एफआईआर।
सरकारों
अच्छा सोचो, अगर यही कोई आम आदमी किया होता तो, यही अपराध आम आदमी कारित किया होता तो जेल के
जीना है बस खाली।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल जेल में होता।
अंदर होता या नशे लग गया होता।
लेकिन समस्या यह है कि ये भारत निर्माण भी तो करवा रहे हैं इसे, हैं?
हाँ हम्म।
खूब लूटो, लूटने वाले को भी छूट, और जो लूट रहा है वो खूब चिल्लाए उसको भी छूट, ऐसे ही भारत निर्माण हो रहा है। लेकिन चार लाइन कहूँगा, सुनिएगा और आनंद लीजिएगा।
हम्म।
ये
नहीं, पुरी जी बहुत तनाव में है आज।
हमारे देश का, हमारे प्रदेश का युवा।
Perfectly relaxed, enjoying your tea.
Okay.
नहीं, वो अपना तीस रुपये मंगा चुके हैं माल।
नहीं, हमारे पास तीस का नहीं तीन सौ का रहता है, और आज से नहीं हमेशा रहता है।
तो हाँ। तो चलिए,
इतनी हैसियत हमेशा रही ऊपर वाले ने बरकरार रखी।
अरे भाई पुरी जी आप डोंट टेक इट पर्सनल, नहीं तो सब अपन मजे मतलब ये परिवार है हम लोग का भाई।
या नहीं नहीं, मैंने इसीलिए कहा कि तबर्रुकों पे कोई और जिंदा रहते होंगे, यहाँ कुवत पे जिंदा रहने के लिए तैयारी है।
We are we are just we are just family, we are just family.
यहाँ तवर्रुक पे जिंदा नहीं रहते, यहाँ कुवत पे जिंदा रहते हैं।
आपने इतनी भली बुरी बात कही सूर्य प्रताप सिंह को, उन्होंने बुरा नहीं माना, आप भी क्यों मानते हो?
जो राजनीति में उच्च कोटि का ब्रजेश जी जो उच्च कोटि की बातें करते थे
नहीं मुझे।
हम्म
वो उच्च कोटि का आदर्श दिखाने में नाकाम साबित हुए हैं, फेल हो गए हैं।
कट गया।
हम्म
वो ना उनका आदर्श बचा, ना उनका चरित्र बचा, और ना उनके ऊपर लोगों का एतबार बचा है।
हम्म
युवा बहुत निराश है।
जी।
बेरोजगारी के दर्द से हम गरीब हैं, अब परेशान, और बिना अन्न के चूल्हा घर में और भूखा है राम।
हम्म
मेरे बेटे को रोटी मिल जाए और पति को काम, बस यही है बेरोजगारों का सरकार तुम्हारे लिए पैगाम। दो लाइन और लिखी सुनिएगा ब्रजेश जी कि लोकतंत्र में जब जनता की नजरों में सत्ता कहीं ना कहीं कहा जाए उसकी गिर जाती है, तो वो फिर उसकी दशा क्या होती है, उस पर चार लाइन सुनिएगा कि दुश्मनों को सजा देने की एक तहजीब है मेरी, दुश्मनों को सजा देने की एक तहजीब है मेरी, मैं हाथ नहीं उठाता, बस उसे नजरों से गिरा देता हूँ।
जी। वाह वीरेंद्र सिंह वाह, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। भाई अमित पुरी जी, मेरे पास सीएमआई की एक रिपोर्ट है जो ये बताती है कि बेरोजगारी दर जून में 10.99 फीसदी यानी करीब 11 फीसदी पहुंच गई।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
ये संकट बड़ा है, ये सिर्फ सरकारी नौकरियों का संकट नहीं है।